हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन class 9 की मैथ से chapter number 6 lines and angles से लिया गया है। ये क्वेश्चन एक्सरसाइज 6.3 का क्वेश्चन नंबर 1 है और इस वीडियो में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आप बस वीडियो को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में राइट कर सकते हैं। अगर आप मेरे और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में Playlist की link दे दूंगा, आप वहां से जाकर के वीडियोज को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है। देखिए question number 1, in figure 6.39 sides QP and RQ of triangle PQR are produced to points S and T respectively. If angle SPR is 135 degree and PQT is 110 degree, find angle PRQ. सबसे पहले मैं बता देता हूं कि इसमें पूछा क्या गया है। तो इसमें जो पूछा गया है वो पूछा गया है PRQ, ये वाला एंगल, ठीक है। तो चलो फिर फाइंड करते करते हम बताएंगे कि इसको कैसे सॉल्व करेंगे। सॉल्यूशन यहां पर देखो, ये जो एंगल है ये वाला और ये वाला लीनियर एंगल बन रहा है, तो यहां पर हो जाएगा angle QPR plus angle SPR is equal to 180 degree, reason linear pair. क्या हो जाएगा? Linear pair. ओके, अब आप ध्यान से देखना, जो SPR है वो दिया गया है 135 डिग्री, तो वो पुट कर देंगे angle QPR plus 135 degree is equal to 180 degree. फिर इधर हो जाएगा angle QPR is equal to 180 degree minus 135 degree. फिर इसको सब्ट्रैक्शन करेंगे तो क्या मिलेगा, angle QPR 10 minus 5 5, 7 minus 3 4 और 1 माइनस 1 0, तो हमें मिल जाएगा angle QPR is equal to 45 degree. तो ये एंगल हमें मिल गया 45 डिग्री, ठीक। ये पता है, ये फाइंड करना है। एक होता है एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी। क्या होता है? Exterior angle property. तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये एंगल एक्सटीरियर है, ठीक, और एक्सटीरियर एंगल का जो सम होता है अपोजिट वाले दोनों एंगल के सम के इक्वल होता है। तो आपने फार्मूला पढ़ा होगा कि exterior angle is equal to x plus y, वो x ये होता था और ये होता था, ठीक है। तो यहाँ पर एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी हम लगाएंगे। तो देखो यहाँ पर लिखेंगे also angle PQT is equal to angle QPR plus angle PRQ, और यहाँ पर रीजन हो जाएगा एक्सटीरियर एंगल, एक्सटीरियर एंगल, ठीक। अब यहाँ पर देखो जो PQT की वैल्यू है वो यहाँ पर दिया गया है, angle PQT is equal to 110 degree, QPR हमने अभी फाइंड किया है 45 डिग्री और PRQ बताना है, तो ये इधर आ जाएगा तो ये हो जाएगा 110 degree minus 45 degree is equal to angle PRQ। देखो ये प्लस है, इधर जाके माइनस हो जाएगा। तो देखो एंगल PRQ कितना हो जाएगा, 10 माइनस फाइव, फाइव, इसने एक कैरी दे दिया तो इसके पास जीरो बचा, इससे जाके कैरी लेगा 10 हो जाएगा, 10 माइनस फोर सिक्स, ठीक है। तो एंगल PRQ कितना हो जाएगा, 65 डिग्री हो जाएगा। और यही हमसे पूछा था, यही हमारा इस क्वेश्चन का आंसर है। तो आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके राइट डाउन कर लें या फिर स्क्रीनशॉट ले लें।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।